आलिया यिल्दिज़ से पूछती है कि सब क्या हो रहा है। यिल्दिज़ उसे कहती है कि मुझे खुद नहीं पता ये सब क्या है। पीछे से हंदान आ जाती है और उसे कहती है इसका मतलब कि सादिक जुनैद का भाई नहीं है, इसको अभी भी इस बात की पड़ी है। यिल्दिज़ अभी भी शॉक्ड है, वो दुआन के पीछे जाती है। यहाँ पर दुआन गुस्से से पागल हुआ हुआ है। दुआन मुराद से कहता है कि उसको इस सब का हिसाब देना पड़ेगा। जुनैद ने उसको सबको सामने जलील कर दिया है। कंपनी में जो उसकी रेपुटेशन थी वो ख़राब हो गई है। मुराद दुआन से कहता है कि अगर आप इस टाइम कुछ भी करेंगे तो सबकी नज़रें आप पर ही जाएंगी। हमें कुछ ऐसा करना पड़ेगा जैसे कि एक्सीडेंट, जिससे किसी का भी शक आप पर नहीं जाएगा। इतने में यिल्दिज़ आ जाती है दुआन से मिलने। यिल्दिज़ दुआन से कहती है कि जो बाहर सब कुछ हुआ है वो सच है, ये सब आपने कराया है। यिल्दिज़ जुनैद के बारे में बात कर रही होती है। इसके बाद दुआन का गुस्सा और बढ़ जाता है। वो यिल्दिज़ से घर जाने को कहता है। उसे कहता है कि मैं तुमसे घर में आके बात करूँगा। यिल्दिज़ उसे कहती है मुझे अभी बात करनी है। दुआन उसे कहता है कि मैं इस टाइम बहुत गुस्से में हूँ, इसलिए मैं जुनैद के मुतालिक या किसी भी चीज़ के बारे में इस टाइम कोई बात नहीं करना चाहता। वो दुआन की बात सुनकर वहाँ से चली जाती है। जाते हुए यिल्दिज़ को जुनैद मिल जाता है। यिल्दिज़ उसे कहती है कि तुम कुछ ना कुछ हमारी ज़िंदगी ख़राब करने के लिए और हमारा सुकून बर्बाद करने के लिए करते रहते हो। जुनैद उसे कहता है कि तुम मेरी बात पे यकीन नहीं करोगी, लेकिन तुम जानती नहीं हो कि दुआन कितना ख़तरनाक आदमी है, इसलिए तुम अभी घर जाओ, तुम्हारा शोर तुम्हें आकर जो पट्टियाँ पढ़ाएगा तुम उसी पर यकीन करना, मैं तुम्हें और कुछ नहीं कह सकता। ये कहकर जुनैद चला जाता है। घर आकर यिल्दिज़ आसमा को हर बात बताती है तो आसमा उसे कहती है दुआ ने जुनैद के साथ जो भी किया वो ठीक किया, वो उसी के लायक था। तुम ये सोचो कि दुआ ने कभी तुम्हारे साथ गलत नहीं किया और ना तुम्हें कभी नुकसान पहुंचाया है, इसलिए तुम्हें चाहिए कि तुम अपने शोर का साथ दो और तुम्हें वो जो बताए तुम उस पर यकीन करो। दुआन एक बुरा आदमी नहीं है, लेकिन वो जो भी जुनैद के साथ कर रहा है वो ठीक कर रहा है, क्योंकि जुनैद इसी के लायक है। यिल्दिज़ आसमा से कहती है कि आप तो ब्रेन वॉश करने में माहिर हैं। आलिया जुनैद के पास आती है और उसे कहती है कि तुमने जो किया बहुत अच्छा किया, मैं तुम्हारी ये बहादुरी देखकर बहुत इंप्रेस हुई हूँ। आलिया उसे कहती है कि दुआन अब चुप करके नहीं बैठेगा, वो इसका बदला ज़रूर लेगा तुमसे। इन शॉर्ट आलिया जुनैद फिर से मिल गया साथ दुआन के खिलाफ। दुआन घर आता है यिल्दिज़ से बात करता है। वो उसे कहता है कि मैं तुमसे झूठ नहीं बोलूँगा और ना ही इस बात से इनकार करूँगा कि मैंने ये सब नहीं किया। वो कहता है कि हाँ ये मैंने ही किया है, लेकिन जुनैद इसी के ही लायक था, उसके साथ तो इससे बुरा होना चाहिए। दुआन यिल्दिज़ से कहता है कि तुम मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो, मैं नहीं चाहता कि तुम मेरे बारे में कुछ भी गलत सोचो, इसलिए मैं तुम्हें हर चीज़ बता रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे पे यकीन रखो। दुआन उसे कहता है कि मैं इस बात से भी इनकार नहीं करूँगा। जुनैद के यिल्दिज़ के करीब होने से उसको जेलसी होती है, इसलिए दुआन उसे कहता है कि तुम आज के बाद जुनैद के बारे में कोई बात नहीं करोगी, ना ही उसके पास जाओगी। किसी भी प्यार मोहब्बत की बातें वो यिल्दिज़ से करता है। यहाँ पर कोमल को दुआन और यिल्दिज़ को एक साथ देखकर बहुत गुस्सा आता है। कोमल कहती है कि दुआन को यिल्दिज़ के अलावा कोई नजर ही नहीं आता। यिल्दिज़ दुआन की बातों पर यकीन कर लेती है और दोनों एक दूसरे को गले लगा लेते हैं। कोमल दुआन के पास आती है और उससे पूछती है कि क्या आप ठीक हैं, आज जो कुछ भी जुनैद ने किया उससे आप बहुत हर्ट हुए होंगे, लेकिन ये सब क्या था, जुनैद ने सब कुछ क्यों किया? दुआन उसे कहता है कि मैं ठीक हूँ, तुम फिक्र मत करो, लेकिन मुझे जुनैद के बारे में और जो आज कुछ हुआ उसके बारे में कोई बात नहीं करनी है। कोमल को गुस्सा आता है इस बात पर, पर वो शो नहीं कराती और वहाँ से चले जाती है। यहाँ पर ऑफिस में हानदान जुनैद के पास आती है। ये हानदान तो बिल्कुल थाली के बैंगन की तरह कभी यहाँ तो कभी वहाँ होती है। हानदान उसे कहती है कि दुआ ने तुम्हारे साथ जो किया बहुत बुरा किया। जुनैद से कहती है कि तुम्हें आगे कभी मेरी मदद की ज़रूरत हो तो ज़रूर बताना।
यहाँ पर कोमल आकिफ से कह रही होती है कि उसके डैड को सिर्फ यिल्दिज़ की पड़ी रहती है। सबसे पहले दुआ ने जाकर यिल्दिज़ को एक्सप्लेनेशन दी, जैसे हम तो यहाँ पर है ही नहीं, हमारी तो उन्हें फिक्र ही नहीं है ना, हमें कुछ बताते हैं वो। फिर उसे कहता है कि तुम्हें इस बात में गुस्सा है कि दुआ ने तुम्हें कुछ बताया नहीं या सबसे पहले यिल्दिज़ को जाके बताया। कोमल कहती है डैड को देखकर नहीं लग रहा कि वो कुछ करेंगे और ना ही उनको चीज़ से फ़र्क पड़ा है। बाद में कोमल किचन में आती है और इसकी को आवाज़ें देती है, लेकिन इसकी उसकी एक नहीं सुनती। कोमल इसकी को गुस्से से आवाज़ देती है तो दिखाते हैं कि इसकी पीछे मुड़ती है और उसके मुंह पर बहुत से चोटों के निशान होते हैं। आयशा कोमल को बताती है कि इसके शोर ने इसको बहुत मारा है। कोमल उससे पूछती है कि क्यों, पर तुम्हारी तो अभी शादी हुई थी। कोमल को बताती है कि उसका शोर जुआ खेलता है। जब मैंने उससे इस बारे में पूछा तो हमारी लड़ाई हो गई। उसे कहती है कि इसका शोर ड्राइवर है और उसकी जॉब भी चली गई है। कहती है कि मेरा शोर नशे में था जिसकी वजह से उसने मुझे मारा है, लेकिन बाद में उसको बहुत बुरा लगा, उसने मुझसे माफ़ी भी मांगी है इस चीज़ की। ये मेरा शोर मुझसे बहुत प्यार करता है, उसने मुझसे कहा कि वो आज के बाद मुझे कभी नहीं मारेगा। कोमल उससे कहती है कि तुम पागल हो, जो तुम्हें एक दफ़ा मार सकते हो वो तुम्हें बार बार भी मार सकते हैं। कहती है कि अपने शोर को छोड़ दो या उस पर केस कर दो, लेकिन इसकी उसकी नहीं सुनती, उसको बार बार यही कहती है कि उसका शोर उससे बहुत प्यार करता है, वो अब उसको नहीं मारेगा। कोमल उसे बहुत समझाती है लेकिन वो उसकी एक नहीं सुनती। कोमल कहती है मैं डैड से कहूँगी वो तुम्हें शहर का बहुत अच्छा सा लॉयर करके देंगे, लेकिन इज़गी अपने शोर को छोड़ने पर फिर भी नहीं मानती। तो कोमल उसे कॉफ़ी का कहकर वहाँ से चली जाती है। यहाँ बातों बातों में कोमल आकिफ को बताती है इसकी के बारे में। ये सुनकर आकिफ पे जैसे जुनून सवार हो जाता है। आकिफ कहता है कि मैं इसकी से जाके बात करता हूँ। कोमल उससे कहती है कि मैं पहले इसकी को बहुत समझा चुकी हूँ, वो मेरी एक भी सुनने को तैयार नहीं। आकिफ कहता है लेकिन मैं फिर भी उससे बात करूँगा जाकर। कोमल कहती है तुम्हारी मर्जी, जो मर्जी करो। कोमल को आकिफ की हरकत बहुत अजीब लगती है। जुनैद ने जो दुआन के साथ किया उसी को सेलिब्रेट करने के लिए आलिया ने जुनैद और आकिफ को डिनर पर बुलाया। यहाँ पर आकिफ कोमल को कहता है कि वो जुनैद के साथ डिनर पर जा रहा है। कोमल उसको समझाती है कि तुम मत जाओ, डैड को गुस्सा आएगा। वो उसे कहता है कि जुनैद मेरा दोस्त है और जो भी तुम्हारे डैड के साथ हुआ उससे मेरा कोई लेना देना नहीं है। वो उसे कहता है कि अगर तुम चाहोगी तो मैं जाऊँगा, अगर तुम मुझे मना कर दोगी तो मैं नहीं जाऊँगा। उसे कोमल मना नहीं करती, उसे कहती है कि डैड को पता नहीं लगना चाहिए। फिर आकिफ वहाँ से चला जाता है। यहाँ जुनैद, आलिया और आकिफ बैठे होते हैं और आपस में बातें कर रहे होते हैं। आकिफ जुनैद से कहता है कि जो मुझे करना चाहिए था और जो मैं नहीं कर पाया वो तुमने करके दिखाया। आलिया कहती है कि दुआन आगे कुछ ना कुछ ज़रूर करेगा, वो इस तरह खाली हाथ नहीं बैठेगा। जुनैद कहता है कि मैं उसे डरता नहीं, उसने जो करना है वो कर ले। अब सबको दुआन की असलियत नज़र आ जाएगी कि वो क्या है। आकिफ बताता है कि दुआन के साथ यिल्दिज़ बिल्कुल ठीक है, पता नहीं उसने उसको क्या पट्टियाँ पढ़ाई हैं। यहाँ दिखाते हैं कि कुंवर उन लोगों की पिक्चर ले रहा होता है। आलिया उनसे एक्सक्यूज़ करके कुंवर के पास आती है और उससे पूछती है कि हमारी अच्छी एंगल से पिक्चर्स ली हैं तुमने, और उसको पिक्चर्स दिखाता है। ये उसे कहती है कि इसको सेंड कर दो ताकि लोगों को भी पता लगे कि हम यहाँ पर सेलिब्रेट करने आए हैं। आसमा और यिल्दिज़ कोमल से पूछते हैं आकिफ किधर है, तो कोमल उसे कहती है कि वो बाहर गया है डिनर पर। यिल्दिज़ कहती है कि तुम क्यों नहीं गई आकिफ के साथ, तो कोमल उसको जवाब देती है कि हम मॉडर्न कपल्स हैं, हम एक दूसरे के साथ हर वक्त चिपके नहीं रहते। वो लोग आपस में बातें कर रहे होते हैं कि दुआन को मैसेज आता है और इस मैसेज में उन तीनों की पिक्चर्स होती हैं, जुनैद, आलिया और आकिफ की। दुआन ये पिक्चर देखता है और कहता है कि दामाद साहब मेरे दुश्मनों के साथ बैठ के डिनर कर रहे हैं। दुआन को ये देखकर बहुत गुस्सा आता है और वो कोमल को बोलता है। कोमल दुआन से कहती है कि जुनैद जो भी करता है उसमें आकिफ का कोई हाथ नहीं है, ना ही आकिफ का इसमें कोई लेना देना है। दुआन खाना छोड़ कर चला जाता है।
उसके जाने के बाद आसमा और यिल्दिज़ कोमल पर पड़ जाते हैं। उसको बोलते हैं कि एक लड़का मुश्किल से तुम्हारे हाथ आया है, अब उसको संभाल कर रखो तुम। कोमल को उन दोनों की बातें बहुत इरिटेट करती हैं। वो कहती है कि यहाँ पर सुकून से खाना भी नहीं खा सकते हैं। दिखाते हैं कि यिल्दिज़ का अलार्म बजता है और वो घबरा कर उठती है। खुद भी उठती है और पूरे घर को भी उठा देती है। पहले वो वीवंस थी और अब ये नई कोई स्पॉन्सरशिप आ गई है। ये कोई स्पॉन्सरशिप है नेटफ्लिक्स की तरह की कोई ऐप है जिसके बारे में यिल्दिज़ सबको बता रही होती है। यहाँ कुंवर से कह के शानज़े को आलिया बुलाती है घर पर। आलिया उसका पूरा मेकओवर करेगी। ये आलिया जो सबको इंट्रोड्यूस कराएगी जहाँ वो उठती बैठती है, मतलब उसका फ्रेंड सर्कल। आलिया शानज़े को हर बार बताती है कि उसको क्या पहनना है और कैसा मेकअप करना है और क्या कुछ बोलना है। और ये सब बताने के बाद आलिया वहाँ से चले जाती है। फिर दिखाते हैं कि शानज़े आ रही है। उसने कपड़े तो वही पहने होते हैं जो आलिया ने उसे कहा था, लेकिन बाल बाल उसने अपनी मर्ज़ी से बनवाए होते हैं अपने स्टाइल के मुताबिक। आलिया की शक्ल देखकर तो पता लग रहा होगा कि उसको कितना गुस्सा आ रहा है। आलिया की दोस्त जो उसके साथ बैठी है वो उसका मजाक उड़ाती है, लेकिन उसको नहीं पता होता कि ये कौन है। आलिया को शानज़े की वजह से इस वक्त बहुत एम्बेरसमेंट फील हो रही होती है।